नमस्कार दोस्तों, Alka'skitchen में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ सूजी से बना हुआ बहुत कम तेल में सिर्फ एक चम्मच तेल से बना यह नाश्ता, जो बहुत ही हेल्दी और tasty है। यह मैंने अलग-अलग शेप्स में बनाया है ताकि बच्चों को बहुत पसंद आए, बच्चे इसे बहुत अच्छे से एंजॉय करेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपने मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। हम रेसिपी शुरू करते हैं, तो चलिए शुरू करें। सबसे पहले एक बाउल में मैंने ले लिया है 1 cup rava यानी कि सूजी, ये बारीक सूजी है। अब हम लेंगे 1 कप दही। ये दही एक दिन पुराना है यानी कि थोड़ा खट्टा है। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सूजी और रवा दोनों एक एक कप ही लिया है। इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है और थोड़ा पानी यानी कि 1/4 कप पानी हम इसमें ऐड करेंगे। रवा पानी को बहुत जल्दी सोख कर लेता है, इसीलिए हमने बैटर की कंसिस्टेंसी सही करने के लिए इसमें पानी ऐड कर दिया है। अच्छे से हमें इसे मिक्स कर देना है। ये देखिए इस तरह से। अब हम ढककर इसको थोड़ी देर के लिए रेस्ट देंगे। तब तक हम मिक्सचर रेडी करते हैं vegetables का। देखिए 1 चम्मच oil लिया है मैंने। अब इसके अंदर हम डालेंगे 1 teaspoon mustard seeds. Mustard seeds crackle होने लगे हैं। अच्छे से तेल गर्म हो गया था तो मस्टर्ड सीड्स क्रैकल होने लगे हैं। यह नाश्ता बहुत ही tasty बनकर रेडी होगा। हम डालेंगे कुछ कड़ी पत्ता। कड़ी पत्ता को मैंने हाथ से क्रश कर लिया है और डाल दिया है एक बारीक कटा हुआ प्याज। प्याज को हमें 1 मिनट तक सोते करना है ताकि उसका कच्चापन निकल जाए। अच्छे से हम इसे लगातार चलाते रहेंगे और अच्छे से इसे भून लेंगे। अब डालेंगे 1 चम्मच बारीक पिसी हुई अदरक और हरी मिर्ची का पेस्ट। इसे भी हमें अच्छे से 1 मिनट तक भूनना है ताकि अदरक और मिर्ची अच्छे से प्याज के साथ मिक्स हो जाएं और उनका भी कच्चापन निकल जाए। अब डालेंगे आधा कप चॉप किया हुआ बीन्स, आधा कप चॉप किया हुआ शिमला मिर्च और बारीक कटी हुई गाजर। आप इसके अलावा और कोई भी सब्ज़ी डालना चाहें तो वो ऐड कर सकते हैं, जैसे मटर हैं, बेल पेपर्स हैं, जो भी सब्ज़ी आपको पसंद हो वो आप इसके अंदर डाल सकते हैं। इसे हम 1 मिनट तक सौते कर लेंगे और अब इसमें डालेंगे नमक। नमक स्वाद के अनुसार और आधा चम्मच red chilly powder. इसके अलावा और आप जो भी स्पाइसेस ऐड करना चाहें वो आप कर सकते हैं। मैंने सिर्फ लाल मिर्च और नमक ही ऐड किया है। हमें इसे अच्छे से भून लेना है और अब सब्जियों के सॉफ्ट होने तक हम इसे ढक कर रख देंगे। 2 मिनट के लिए ही ढकेंगे, ज़्यादा नहीं, क्योंकि सब्जियां बहुत बारीक कटी हुई हैं। 2 मिनट तक लिड लगाकर रख दिया था। ये देखिए सब्जियां बहुत सॉफ्ट हो चुकी हैं इस तरह से और ये बिल्कुल रेडी हैं। तो अब हम इन्हें ठंडा कर लेंगे।
फ्लेम से उतार कर ठंडा करके एक बाउल में शिफ्ट कर देंगे इनको हम। हमारी सब्जियां बिल्कुल रेडी हैं। तो चलिए देख लेते हैं दही को भी। ये देखिए दही कितना थिक हो चुका है। दही ने काफ़ी पानी को सोख कर लिया है। तो अब हम इसके अंदर थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे क्योंकि ये बहुत थिक है। अगर थिक से हम बनाएंगे नाश्ता तो वो थोड़ा हार्ड हो जाएगा। हमने थोड़ा इसे पतला करना है। जिस तरह से इडली का बैटर होता है बिल्कुल हमें इसको वैसे ही बनाना है। ये देखिए अभी भी थोड़ा मुझे थिक लग रहा है तो मैं इसमें अभी थोड़ा और पानी ऐड करने वाली हूँ। ये देखिए अभी थिक है तो हम इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे इस तरह से और बल बिल्कुल अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे सब्जियों वाला मिक्सचर जो कि ठंडा हो चुका है। ये कितना कलरफुल है। और डालेंगे एक चम्मच चीनी और एक चम्मच नींबू का रस थोड़ी खटास के लिए, और अच्छे से इसको हम मिक्स कर लेंगे। हमारा बैटर कितना कलरफुल और कितना अच्छा लग रहा है, एकदम हेल्दी सूजी से बना हुआ। आप इसे ब्रेकफास्ट में भी बना सकते हैं और आप चाहें तो शाम को भी इसे बनाकर बच्चों को खिला सकते हैं जब भूख लगे। तो हमारा बैटर बिल्कुल रेडी है। अब मैं आपको बताती हूँ, मेरे पास ये सिलिकॉन का मोल्ड है, मैं आज इसमें ही बनाने वाली हूँ। मैंने नीचे एक प्लेट रख ली है। अगर आपके पास इस तरह का नहीं हो तो आप इससे भी मोल्ड ले सकते हैं या फिर घर पर जो पड़ी हुई कटोरियाँ हैं उन्हें भी ले सकते हैं। इस तरह के सिलिकॉन मोल्ड भी ले सकते हैं जो कि मार्केट में बहुत आसानी से मिल जाते हैं। नहीं तो आप घर पर पड़ी हुई कटोरियों को ही हल्का ऑयल से ग्रीस कर लीजिएगा और उसे इस्तेमाल कीजिएगा। अब मैंने डाल दिया है 1 टीस्पून इनो, या इसे fruit salt भी कहते हैं। थोड़ा सा इसके ऊपर पानी डालेंगे 1 टीस्पून के जितना और अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। ये एकदम फ्लफ़ी हो गया है, एकदम लाइट हो गया है। अच्छे से इसे हमें मिक्स कर लेना है नीचे तक। और अब इस बैटर को हम अपने मोल्ड के अंदर पौर कर देंगे। एक एक कड़छी भरकर डालते जाएंगे सभी में बराबर बराबर, ताकि ऊपर तक नहीं भरेंगे क्योंकि ये फूलेगा, स्टीम होगा और ये स्टीम किया हुआ है तो इसमें कोई भी नुकसान नहीं है। ये देखिए इस तरह से ये हमारा रेडी है। मैंने एक कढ़ाई में पानी और एक स्टैंड रख दिया है और इसे हमने गर्म कर लिया है। अब इसके अंदर मैं यह इस तरह से रख रही हूँ और हमें 15 से 20 मिनट लो फ्लेम पर इसको स्टीम करना है, या जब तक यह हमारा अच्छे से कुक नहीं हो जाता। तो चलिए अब मैं आपको माइक्रोवेव में भी इसे स्टीम करके बताऊंगी। मैंने ये माइक्रोवेव सेफ बर्तन लिया है, इसमें थोड़ा पानी ऐड किया और वो जो मेरे पास छोटे मोल्ड थे मैंने उसमें डाल दिया है। माइक्रोवेव में यह बहुत कम समय में यानी सिर्फ 4 मिनट में बनकर रेडी हो जाएगा। 8 पीस थे, मैंने उसके हिसाब से टाइम सेट कर दिया है 4 मिनट का।
चार मिनट के बाद यह हमारी नाश्ता बनकर एकदम रेडी है। देखिए आप कितना, और इनको डीमोल्ड करना भी बहुत आसान है। ये देखिए इस तरह से कितनी आसानी से ये डीमोल्ड हो जाता है, इसमें ऑयल लगाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। ये देखिए कितना अच्छा और कितना सॉफ्ट स्पंजी हुआ है, एकदम सॉफ्ट। मैंने सभी को डीमोल्ड कर लिया है। आप देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है, बच्चे कितने शौक़ से इसको फ्लावर को खाएंगे। ये देखिए जो हमने कढ़ाई में रखा था स्टीम होने के लिए वो भी एकदम रेडी है और कितने अच्छे से स्टीम हो चुका है। मैंने नाइफ़ को प्रिक करके देखा है, ये क्लीन निकला है, तो इसका मतलब यह हमारा एकदम अच्छे से स्टीम हो चुका है। तो चलिए इसको भी हम कढ़ाई से निकाल लेते हैं और डिमोल्ड कर लेते हैं। ये देखिए हार्ट शेप का कितना अच्छा डिमोल्ड हुआ है और कितने अच्छा भी लग रहा है दिखने में। तो फ्रेंड्स आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे बताइए आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ इसे ज़रूर शेयर कीजिएगा। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो ज़रूर कर दीजिएगा, एक वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching my video. Thank you friends.